हम लोग बायोलॉजी यानी Jiv vigyan के चौथे नंबर चैप्टर को पढ़ रहे थे, जिसका नाम है जनन, जो कि एक बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण चैप्टर है। और इस चैप्टर से संबंधित पिछले वीडियो में हम आपको इस चैप्टर का पूरा बेसिक कंसेप्ट क्लियर कर दिए थे। यानी कि पिछले वीडियो में हम आपको सबसे पहले जनन के बारे में बताए थे कि जनन क्या होता है, जनन सिर्फ जीव जंतुओं में होता है या फिर पेड़ पौधों में होता है, इसके बारे में भी बताए थे। और साथ ही साथ हम आपको बताए थे कि जनन हमारे लिए क्यों आवश्यक होता है या फिर जनन कोई भी जीव जंतु या फिर कोई भी पेड़ पौधों के लिए क्यों जरूरी होता है। और साथ ही साथ बताए थे कि जनन की कौन-कौन सी विधि होती है, जनन कैसे किया जाता है, यह पिछले क्लास में हम आपको बता चुके हैं। और उसके बाद हम आपको बताए थे कि जनन कितने प्रकार के होते हैं, यानी कि जनन की क्रिया कितने चरणों में संपन्न होती है। तो हम आपको बताए थे कि दो चरणों में, लैंगिक जनन और अलैंगिक जनन। और लैंगिक और अलैंगिक जनन के बारे में भी हम आपको पूरे विस्तार से बताए थे और लैंगिक और अलैंगिक में अंतर भी हम आपको पिछले वीडियो में कंप्लीट करा दिए हैं। इसलिए हम आपसे बार-बार बोल रहे हैं, यदि आप लोग पिछला क्लास नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में आपको वीडियो मिल जाएगा, आप लोग जरूर देख लीजिएगा। उसके बाद हम लोग देखे थे कि निषेचन क्या होता है और निषेचन कितने चरणों में संपन्न होता है। तो निषेचन के बारे में भी हम आपको पिछले क्लास में बता दिए हैं, जिसको इंग्लिश में फर्टिलाइजेशन बोलते हैं। और उसके बाद हम आपको आज बताने वाले हैं कि अलैंगिक जनन की प्रमुख विधियां कौन-कौन सी होती है, प्रमुख विधियों का वर्णन करें, जो कि एक बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है और यह दीर्घ उत्तरीय का प्रश्न है। ध्यान रखिएगा, जब भी आपके परीक्षा में पूछेगा तो पाँच नंबर का पूछेगा, क्योंकि थोड़ा सा लंबा प्रश्न है, इसलिए हमेशा यह दीर्घ उत्तरीय में पूछता है। तो आज जो सबसे पहला नंबर प्रश्न बताएंगे वह यही बताएंगे कि अलैंगिक जनन की प्रमुख विधियां कौन-कौन सी होती है। तो बस आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक देखिएगा और ध्यान से देखिएगा, कंसंट्रेट होकर के देखिएगा, ताकि एक-एक बात आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाए। तो चलिए बिना समय गवाए हम लोग शुरू करते हैं। लेकिन उसके पहले यदि आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आगे के भी हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए हम लोग सबसे पहले समझते हैं कि अलैंगिक जनन की प्रमुख विधियां कौन-कौन सी है। तो आप लोग ध्यान रखिएगा कि अलैंगिक जनन की बहुत सारी विधियां होती है, यानी चार पांच छह विधियां तक होती है, जिसमें सबसे पहला होता है विखंडन। ध्यान रखिएगा, कहीं कहीं पर आपको अलैंगिक जनन की पांच विधियां देखने के लिए मिलेगा, कहीं पर चार मिलेगा, कहीं पे छह भी मिल जाता है। तो सबसे पहला क्या है, विखंडन है, जो महत्वपूर्ण विधि होगा, जो आपके परीक्षा में पूछा जाता है, हम सिर्फ वही बताएंगे, क्योंकि ज्यादा प्रेशर देने से कोई फायदा नहीं है, ज्यादा आप लोगों को रट्टा मारने से कोई फायदा नहीं है, ज्यादा बताने से कोई फायदा नहीं है, क्योंकि ज्यादा पढ़ना है तो फिर ट्वेल्थ क्लास में आप लोग पढ़ते रहिएगा। चलिए सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि विखंडन क्या होता है। विखंडन जो सबसे पहला विधि है, विखंडन, ध्यान रखिएगा। और यह जो विधि है यह हमेशा अलैंगिक जनन में होता है, क्योंकि हम लोग देख ही रहे हैं अलैंगिक जनन की प्रमुख विधियां। तो जो भी जनन होगा सब के सब अलैंगिक जनन होगा। तो हम लोग विखंडन के बारे में लिखेंगे कि अलैंगिक जनन की वह विधि, ध्यान से आप लोग समझिएगा, अलैंगिक जनन की वह विधि जिसमें जीव जनक दो या दो से अधिक भागों में विभक्त होकर के स्वतंत्र जीवन यापन करता है। ध्यान रखिएगा, जो जीव जनक होता है यह दो या दो से अधिक भागों में टूट जाता है और टूट करके अपना एक नया जीवन शुरू करता है। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि आखिर यह जीव जनक कौन होता है, जीव जनक क्या होता है। तो यदि आप लोग पिछला क्लास देखे होंगे तो आपको जीव जनक के बारे में पता होगा। जैसे हम आपको बताए थे कि एक अमीबा होता है और यह अमीबा दो भागों में, छोटे-छोटे भागों में टूट जाता है और अलग-अलग अमीबा बना लेता है। यानी कि यह जो अमीबा हो गया एक अलग अमीबा हो गया और यह अमीबा एक अलग अमीबा हो गया। लेकिन इसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई? तो यहाँ से हुई, यानी कि पहले एक अमीबा था। तो यह जो पहले एक अमीबा था ना, इसी को हम लोग जनक बोलते हैं, ध्यान रखिएगा। और इससे जो दो बन गया इसको हम लोग संतति या फिर संतान बोलते हैं। चलिए हम आपको एक दूसरे उदाहरण के माध्यम से समझाते हैं। जैसे एक मेल और एक फीमेल, ध्यान रखिएगा, एक मेल और एक फीमेल मिल करके एक संतान की उत्पत्ति करते हैं, ठीक है। तो यह जो मेल हो गए और यह जो फीमेल हो गए, इसी को हम लोग जनक बोलते हैं। अगर सिंपल भाषा में और समझे तो जो हमारे माता पिता हैं वह हमारे क्या हैं, जनक हो गए, ठीक है। जो माता पिता हैं वह क्या है, जनक हैं। चलिए, तो जनक का मतलब आप लोग समझ गए होंगे। तो विखंडन में क्या होता है कि जो जनक होता है यह दो या दो से अधिक भागों में विभक्त हो जाता है। अब कैसे विभक्त होता है, आप लोग यहां पर फिगर को ध्यान से देखिएगा। जैसे मान लिया जाए कि यह अमीबा है, ठीक है, अमीबा है यह है। अगर आपको कोई अमीबा का फोटो बनाने के लिए बोल दे कि अमीबा का फोटो बनाइए, तो आप अपने हाथ को चाहे जैसे भी घुमा दीजिए, सिर्फ उसमें कोना नहीं होना चाहिए। इस प्रकार से कोना नहीं होना चाहिए, ध्यान रखिएगा। जो यहाँ पर कोना आ गया ना, यह कोना नहीं होता है अमीबा में। बाकी आप लोग जैसे भी हाथ घुमा दीजिएगा वह अमीबा का चित्र ही बन जाएगा। तो जैसे मान लिया जाए कि यह अमीबा हो गया, ठीक है। यह क्या होता है कि दो छोटे छोटे भागों में टूट जाता है, दो छोटे छोटे भागों में विभक्त हो जाता है। अब कैसे विभक्त होता है ध्यान से देखिए। जैसे मान लिया जाए कि यह इस प्रकार से क्या हो जाएगा कि विभक्त हो जाएगा। यहाँ पर केंद्रक है और यहाँ पर एक केंद्रक है, यहाँ से अलग होने का प्रक्रिया शुरू हो जाएगा और फिर अंत में जाते जाते यह एक अलग अमीबा बन जाएगा और यह एक अलग अमीबा बन जाएगा, ठीक है। तो पहले एक था, लेकिन इससे धीरे धीरे क्या हो गया, दो हो गया। तो यही कह रहा है कि यदि एक जनक टूट करके दो या दो से अधिक भागों में विभक्त हो जाता है, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, तो उसे हम लोग विखंडन बोलते हैं। और ऐसा नहीं है कि विभक्त होकर के कोई दूसरा जाति ले लेगा, अपने माता का ही संतान रहेगा। कहने का मतलब कि अपने मातृ संतति के जैसा ही समान संतति को उत्पन्न करता है। यानी कि जो जनक होता है ना, यह अपने जैसा ही दूसरा संतान उत्पन्न करता है। जैसा कि हम आपको जनन का परिभाषा भी बताए थे कि अपने जैसा दूसरा संतान उत्पन्न करना। यदि अमीबा है तो अमीबा ही उत्पन्न होगा, यदि इष्ट है तो इष्ट ही उत्पन्न होगा, यदि युगलिना है तो युगलिना ही उत्पन्न होगा, परमेशियम है तो परमेशियम ही उत्पन्न होगा। यानी कि अपने जैसा संतान उत्पन्न होता है। तो दो या दो से अधिक भागों में यदि जनक टूट रहा है तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, विखंडन कहते हैं, ध्यान रखिएगा। और यह जो विखंडन की क्रिया है यह दो भागों में पूरा होता है। यह जो विखंडन की क्रिया है यह दो भागों में पूरा होता है, जिसमें पहला होता है द्विखंडन और दूसरा होता है बहुखंडन। ध्यान रखिएगा, पहला द्विखंडन और दूसरा होता है बहुखंडन। तो नाम से ही आपको लग रहा है कि द्विखंडन यानी कि दो भागों में विभक्त होता होगा। नाम से ही आपको लग रहा है कि द्विखंडन यानी कि दो भागों में टूट रहा होगा। तो बस इसके नाम के अनुसार ही हम लोग इसका परिभाषा देंगे कि विखंडन की वैसी विधि जिसमें जीवजनक दो भागों में विभक्त होकर के स्वतंत्र जीवन यापन करते हैं, यानी कि सिर्फ दो भागों में विभक्त हो जाएंगे। जैसे मान लिया जाए कि यह अमीबा है तो यह छोटे छोटे दो भागों में विभक्त हो जाएगा और दोनों अलग अलग अमीबा बन जाएगा और अपना जीवन व्यतीत करेगा, अपना जीवन एक नए सिरे से शुरू करेगा। तो इसी को हम लोग क्या बोलेंगे, द्विखंडन बोलेंगे। ध्यान रखिएगा। और अपने मातृ संतति के जैसा संतान की उत्पत्ति करता है, यानी कि यह जो जनक होता है यह अपने जैसा दो अलग अलग संतान की उत्पत्ति करता है खुद टूट करके, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, द्विखंडन बोलते हैं। जैसे अमीबा हो गया, पैरामीशियम हो गया। उम्मीद करते हैं कि एक एक बात आपको अच्छे तरीके से समझ में आ रहा होगा। यदि आ रहा है तो आप लोग कमेंट में बताइएगा कि हाँ सर, एक एक चीज हम लोग समझ रहे हैं। उसके बाद विखंडन का दूसरा पार्ट होता है बहुखंडन। क्या होता है? बहुखंडन होता है। जैसे आप लोग ध्यान से देखिए कि बहुखंडन क्या होता है। कह रहा है कि विखंडन की वह विधि जिसमें जीव प्रतिकूल अवस्था में एक कठोर आवरण में सुरक्षित रहता है, जिसे पुट्टी कहते हैं। यह पुट्टी अचानक फटती है और इससे बहुत सारे जीव बाहर निकल करके स्वतंत्र जीवन यापन करने लग जाते हैं। जैसे आप लोग रोटी तो देखे होंगे, और रोटी को अगर खुले में कहीं पर चार पाँच दिन छोड़ देते हैं तो उसमें फफूंद उत्पन्न हो जाता है। जैसे यह रोटी है, इसको चार पाँच दिन खुले में छोड़ दीजिएगा तो इस पर छोटे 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 जीव शुरू हो जाते हैं, जिसको कि हम लोग फफूंद बोलते हैं या फिर बोलते हैं कि रोटी खराब हो गया। तो यह जो फफूंद होते हैं ना छोटे छोटे, यह एक प्रकार का जीव है और जब यह फटता है तो इससे बहुत सारा जीव निकलता है और हवा में विचलन करने लगता है और यह अपना स्वतंत्र जीवन जीने लगता है। लेकिन हाँ, जैसा फफूंद होता है यानी कि अपने मातृ के संतान को ही यह बनाए रखता है, यानी कि अपने मातृ के जैसा ही होता है, अपने जनक के जैसा ही होता है, जिससे इसकी उत्पत्ति हुई है उसी के जैसा इसका व्यवहार होता है। तो बहुखंडन मतलब भी आप लोग समझ गए होंगे और द्विखंडन मतलब भी आप लोग समझ गए होंगे। द्विखंडन में दो भागों में टूटता था और बहुखंडन में बहुत सारे भागों में टूटता है, बस इतना ही अंतर है। बहुखंडन के जो दो प्रकार बताए, द्विखंडन और बहुखंडन, तो द्विखंडन में जनक दो भागों में टूटता है और बहुखंडन में जो जनक है वह बहुत सारे भागों में टूट जाता है। तो बहुखंडन का परिभाषा बताए कि विखंडन की वह विधि जिसमें जीव प्रतिकूल अवस्था में एक कठोर आवरण में सुरक्षित रहता है, जिसे पुट्टी कहते हैं, और यह पुट्टी जब अचानक फटती है और इससे बहुत सारे जीव बाहर निकलकर स्वतंत्र जीवन यापन करते हैं और अपने मातृ संतति के जैसा संतान उत्पन्न करते हैं, तो इसी को हम लोग बहुखंडन कहते हैं। जैसे अमीबा हो गया, वाउचेरिया हो गया, इस प्रकार से बहुत सारे एक कोशिकीय जीव होते हैं। चलिए, तो उम्मीद करते हैं कि विखंडन का मतलब आप लोग समझ गए होंगे कि विखंडन क्या होता है और विखंडन दो प्रकार के होते हैं।
उसके बाद दूसरा जो प्रकार होता है अलैंगिक जनन का, वह होता है मुकुलन। अलग से भी प्रश्न पूछा जाएगा कि मुकुलन क्या है, बताइए। लघु उत्तरीय का प्रश्न बनेगा, लेकिन जब साथ में पूछेगा तो दीर्घ उत्तरीय का प्रश्न बनेगा। तो आप लोग ध्यान से समझिए कि मुकुलन क्या होता है। कह रहा है कि अलैंगिक जनन की वह विधि जिसमें जीव के शरीर से उभार निकलता है, जिसे मुकुल या फिर कली कहते हैं। ध्यान रखिएगा, मुकुल या फिर कली कहते हैं। और मुकुल से नए जीव का निर्माण होता है, जिसे हम लोग मुकुलन कहते हैं। जैसे एग्जाम्पल के माध्यम से समझिए, यहाँ पर एक हाइड्रा का चित्र हम लोग बना रहे हैं। मान लिया जाए कि यह हाइड्रा है और इसमें कहीं पर भी थोड़ा सा उभार रहेगा, इस प्रकार से, इस प्रकार से इसमें उभार रहेगा। लेकिन धीरे धीरे क्या होगा कि इस हाइड्रा से यह जो उभार है यह अलग हो जाएगा, ठीक है, यह अलग हो जाएगा और अलग होकर के अपना नया जीवन शुरू कर देगा। तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, मुकुलन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, मुकुलन बोलते हैं। आप लोग ध्यान रखिएगा। तो मुकुलन का परिभाषा यही हो जाएगा कि अलैंगिक जनन की वह विधि जिसमें जीव के शरीर से उभार निकलता है, यानी कि हल्का सा उठा हुआ रहता है, और उसके बाद क्या होता है कि यह धीरे धीरे अलग हो जाता है और एक नए जीव का निर्माण कर लेता है। इसे ही हम लोग क्या बोलते हैं, मुकुलन बोलते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि विखंडन और मुकुलन का अर्थ तो आप लोग समझ गए होंगे। उसके बाद जो तीसरा होता है वह होता है पुनर्जनन या फिर पुनरुद्भवन। ध्यान रखिएगा, पुनर्जनन या फिर पुनरुद्भवन जिसको भी हम लोग बोलते हैं। तो कह रहा है कि अलैंगिक जनन की वह विधि जिसमें जीव शरीर के कटे हुए भाग से नए जीव का विकास कर लेता है, जिसे हम लोग पुनर्जनन कहते हैं। जैसे आप लोग सिंपल सा उदाहरण एक छिपकली का ले लीजिए। छिपकली के बारे में आप लोग जानते हैं कि जब छिपकली का पूंछ कट जाता है तो फिर से नया पूंछ वह बना लेता है, तो यह पुनर्जनन का उदाहरण है। अमीबा, अमीबा जब टूटता है तो वह बहुत सारे अमीबा में विभक्त हो जाता है। उसके बाद हाइड्रा हो गया, फीता कृमि हो गया, यानी कि जब यह टूटता है तो नया जीव बना लेता है। कहीं पर भी शरीर का एक भाग भी कट गया तो यह नया जीव बना लेता है। ऐसा नहीं है कि छिपकली का पूंछ कट गया तो पूंछ से नया शरीर बन जाएगा, शरीर से नया पूंछ बनेगा, न कि पूंछ से ही नया शरीर बन जाएगा। आप लोग ध्यान रखिएगा। तो उम्मीद करते हैं कि पुनर्जनन कहने का मतलब भी आप लोग समझ गए होंगे। और लास्ट में एक होता है कायिक जनन, ध्यान रखिएगा, लास्ट में एक क्या होता है, कायिक जनन होता है। लेकिन यह जो कायिक जनन होता है यह पेड़ पौधों में होता है। क्या होता है, पेड़ पौधों में होता है। कह रहा है कि अलैंगिक जनन की वह विधि जिसमें जड़, तना, पत्ती के माध्यम से नया पौधा का विकास किया जाता है, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, कायिक जनन बोलते हैं। ध्यान रखिएगा, जिसमें जड़ के माध्यम से, तना के माध्यम से और पत्ती के माध्यम से नए पौधों का विकास किया जाता है, उसे हम लोग कायिक जनन बोलते हैं। अब ऐसा मत सोच लीजिएगा कि आप लोग कि बीज और फूल से भी नए पौधा का निर्माण हो जाएगा। यदि बीज से नए पौधा का निर्माण हो रहा है तो वह लैंगिक जनन हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर हम आपको अलैंगिक जनन के प्रकार के बारे में बता रहे हैं। तो कभी भी फूल और बीज से पौधा का निर्माण नहीं होगा, और यदि फूल और बीज से हो रहा है तो वह लैंगिक जनन होगा, इसको ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर कह रहा है कि जिसमें जड़ से, तना से और पत्ती के माध्यम से नए पौधा का विकास होता है, उसे हम लोग कायिक जनन कहते हैं। जैसे जड़ से तो विकास के बारे में आप लोग जानते होंगे, तना के विकास के बारे में भी आप लोग जानते होंगे और पत्ती के विकास के बारे में भी आप लोग जानते होंगे। एक सिंपल सा उदाहरण हम आपको देते हैं। गुलाब का पौधा तो आप लोग देखे होंगे। मान लिया जाए कि यह एक गुलाब का पौधा है, ठीक है, मान लिया जाए यह क्या है, एक गुलाब का पौधा है। यदि आप लोग इसको बीच से काट करके, यहाँ से काट करके अगर धरती पर कहीं भी गाड़ देंगे, इसको अच्छे से पानी वगैरह देंगे तो यह एक नया पौधा बना लेगा। आलू को आप लोग देखे होंगे, यह जो मान लिया जाए आलू है और आलू को अगर बीज से काट करके भी आप लोग कहीं पर भी गाड़ देते हैं तो इससे नया पौधा बना लेता है। घास को आप लोग देखे होंगे, खास करके जो दूभी घास होता है, दूभी घास के बारे में आप लोग जानते होंगे, यह जहां पर भी जाता है, जितना दूर जाता है तो जहां के तहां इसका जड़ी निकल जाता है। जहां भी इसका संपर्क थोड़ा सा भी धरती से होता है वह अपना जड़ी नया बना लेता है। यानी कह रहा है कि जड़, तना तथा पत्ती के माध्यम से यदि नया पौधा का विकास कर रहा है तो वह कायिक जनन का उदाहरण हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि अलैंगिक जनन के प्रकार के बारे में आप लोग समझ गए होंगे कितने प्रकार के होते हैं। तो यहाँ पर हम आपको चार प्रकार के बारे में बताएं, जिसमें सबसे पहला बताए हम आपको विखंडन, और विखंडन का भी दो प्रकार बताए, द्विखंडन और बहुखंडन। क्या बताए? द्विखंडन और बहुखंडन। यदि दो भागों में विभक्त हो रहा है तो उसे द्विखंडन बोलेंगे, लेकिन अगर बहुत सारे भागों में विभक्त हो रहा है तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे? बहुखंडन बोलेंगे। उसके बाद हम आपको मुकुलन के बारे में बताएं। मुकुलन के बारे में क्या बताएं कि अगर कहीं से भी उभार है तो यह धीरे धीरे करके अलग जीव बन जाएगा, इसको हम लोग क्या बोलेंगे? मुकुलन बोलेंगे। उसके बाद हम आपको पुनर्जनन के बारे में बताएं, जिसमें हम आपको बताएं कि अगर कोई शरीर का कटा हुआ भाग है तो वहां से नए जीव का निर्माण कर लेता है। उसके बाद हम आपको कायिक जनन के बारे में बताएं कि जिसमें जड़ से, तना से तथा पत्ती से नए पौधों का निर्माण हो रहा है तो उसे हम लोग कायिक जनन बोलते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि अलैंगिक जनन के बारे में आप लोग भली भांति समझ गए होंगे और यहाँ पर आपका अलैंगिक जनन समाप्त हो गया। अब हमको जो पढ़ना है वह लैंगिक जनन पढ़ना है। तो लैंगिक जनन का परिभाषा वगैरह तो हम सब कुछ आपको पहले क्लास में ही बता दिए थे। तो लैंगिक जनन में जो सबसे पहला नंबर प्रश्न आपका जो महत्वपूर्ण है यह है कि स्त्री यौवनारंभ से आप क्या समझते हैं। स्त्री यौवनारंभ से आप क्या समझते हैं और इसका पहचानने का क्या नियम है, क्या तरीका है कि स्त्री यौवनारंभ में प्रवेश कर चुकी है। तो चलिए इसके बारे में हम आपको बताते हैं। कह रहा है कि जब मादा के शरीर का जनन अंग कार्य करना शुरू कर देता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं? स्त्री यौवनारंभ बोलते हैं। ध्यान रखिएगा, हम आपको क्या बताएं कि जब मादा के शरीर का जनन अंग, मादा के शरीर का जनन अंग क्या होता है? योनि होता है। यानी कि जब मादा के शरीर का जो योनि होता है, जो जनन अंग होता है, वह कार्य करना शुरू कर देता है, यानी कि जब वह जनन के योग्य हो जाता है तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं? यौवनारंभ बोलते हैं। और ध्यान रखिएगा कि सभी बालिका वर्ग का जनन अंग 11 से 12 वर्ष की अवस्था में कार्य करना शुरू हो जाता है। यानी कि जब लड़की 12 वर्ष की हो जाती है या फिर 11 से 12 वर्ष की हो जाती है इसका मतलब है कि उसका जनन अंग कार्य करना शुरू कर देता है, यानी कि वह प्रजनन करने के लायक हो जाती है। ध्यान रखिएगा आप लोग। तो इसी चीज को बोल रहा है कि जब मादा के शरीर का जनन अंग कार्य करना शुरू कर देता है उसे हम लोग स्त्री यौवना आरंभ कहते हैं। और सभी बालिका वर्ग का जनन अंग 11 से 12 वर्ष की अवस्था में कार्य करना शुरू कर देता है। मादा के अंडाशय भाग से एस्ट्रोजन एवं प्रोजेस्टेरोन नामक हार्मोन का स्राव होता है। कभी-कभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछ देता है, आप लोग ध्यान रखिएगा, पूछ देता है कि मादा के अंडाशय से कौन से हार्मोन का स्राव होता है, तो आपको बताना है कि एस्ट्रोजन एवं प्रोटेस्टेरोन, ध्यान रखिएगा प्रोजेस्टेरोन, ठीक है, एस्ट्रोजन एवं प्रोजेस्टेरोन नामक हार्मोन का स्राव होता है जो लैंगिक कार्य को दर्शाता है। अब चलिए हम लोग समझते हैं कि कैसे हम लोग समझेंगे कि स्त्री यौवना आरंभ में प्रवेश कर चुकी है, यानी कि वह प्रजनन करने के लायक हो गई है। तो सबसे पहला पहचानने का नियम है कि जब स्त्री 11 से 12 वर्ष की अवस्था में प्रवेश कर जाती है तो उसके आवाज में मधुरता आना शुरू होने लगता है, यानी कि उसका आवाज मधुर हो जाता है, मीठा हो जाता है। उसके बाद दूसरा है कि नितंब का चौड़ा हो जाना। नितंब कहने का मतलब कमर होता है, यानी कि जब स्त्रियों का या फिर लड़कियों का कमर धीरे धीरे चौड़ा होना शुरू हो जाता है तो मतलब समझिए कि वह यौवना आरंभ में प्रवेश कर चुकी है, यानी कि वह प्रजनन करने के लायक होती जा रही है। उसके बाद तीसरा है मासिक चक्र प्रारंभ होना। स्त्रियों को प्रत्येक एक महीना पर एक बार मासिक चक्र आता है, ठीक है, जिसको इंग्लिश में पीरियड्स बोलते हैं। तो यदि वह शुरू हो जाता है तो समझिए कि जो लड़की है वह यौवना आरंभ में प्रवेश कर चुकी है। उसके बाद चौथा होता है जनन अंग पर बाल आना। जो स्त्रियों का जनन अंग होता है वहां पर बाल आना शुरू हो जाता है, जिसको हम लोग कच्छीय बाल बोलते हैं। तो यदि बाल आना शुरू हो रहा है तो इसका मतलब कि वह यौवना आरंभ में प्रवेश कर चुकी है। और स्तन का विकास होना। मादा में क्या होता है कि जब वह यौवना आरंभ में प्रवेश करना शुरू हो जाती है तो उसके स्तन का विकास शुरू हो जाता है, यानी कि स्तन धीरे धीरे बढ़ना शुरू हो जाता है, ठीक है। तो कुल मिलाकर के स्त्रियों का यौवना आरंभ में प्रवेश होने के कौन कौन से नियम हैं और क्या नियम और शर्तें हैं, इसके बारे में हम आपको बता दिए। तो यदि आपसे परीक्षा में पूछा जाएगा कि स्त्री यौवना आरंभ से आप क्या समझते हैं, तो आपको यही बताना है कि जब मादा के शरीर का जनन अंग कार्य करना शुरू कर देता है तो उसे हम लोग स्त्री यौवना आरंभ कहते हैं। और यह कब कार्य करना शुरू करता है, तो 11 से 12 वर्ष की अवस्था में, आप लोग ध्यान रखिएगा। स्त्रियों के अंडाशय से कौन सा हार्मोन निकलता है, तो एस्ट्रोजन एवं प्रोजेस्टेरोन निकलता है। और पहचानने का नियम हम आपको बताएं, आवाज में मधुरता आना, नितंब यानी कि कमर का चौड़ा होना, मासिक चक्र प्रारंभ होना, जनन अंग पर बाल आना और स्तन का विकास होना। तो स्त्री यौवना आरंभ के बारे में तो आप लोग समझ गए।
अब चलिए हम आपको बताते हैं कि पुरुष यौवना आरंभ से आप क्या समझते हैं। जिस प्रकार से स्त्रियां जब युवा होती जाती है, प्रजनन करने के लायक होती है, उसी प्रकार से पुरुष भी युवा होते हैं और प्रजनन करने के लायक होते हैं। तो उनका क्या नियम और शर्त है और क्या पहचानने का तरीका है, आप लोग यहाँ पर ध्यान से देखिए। कह रहा है कि जब नर का जनन अंग कार्य करना शुरू कर देता है उसे पुरुष यौवना आरंभ कहा जाता है। जिस प्रकार से स्त्रियों में स्त्रियों का जनन अंग कार्य करना शुरू कर देता है उसे स्त्री यौवना आरंभ कहते हैं। उसी प्रकार से जब पुरुषों का जनन अंग कार्य करना शुरू कर देता है तो उसे हम लोग पुरुष यौवना आरंभ कहते हैं। और यह कब शुरू होता है? तो बालक वर्ग में जो जनन अंग होता है वह 12 से 13 वर्ष की अवस्था में कार्य करना शुरू हो जाता है। यानी कि जब कोई भी लड़का 12 से 13 वर्ष की अवस्था में है तो वह प्रजनन करने के लायक हो जाता है, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं? पुरुष यौवना आरंभ बोलते हैं। ध्यान रखिएगा कि पुरुष के वृषण से टेस्टोस्टेरोन नामक हार्मोन का स्राव होता है। क्या होता है? टेस्टोस्टेरोन नामक हार्मोन का स्राव होता है जो लैंगिक कार्य को दर्शाता है। स्त्रियों में हम आपको बताए थे कि प्रोजेस्टेरोन होता है, उसी प्रकार से पुरुषों में टेस्टोस्टेरोन होता है, ध्यान रखिएगा। अब हम लोग देखते हैं कि पुरुषों में यौवना आरंभ पहचानने का कौन-कौन सा तरीका है। तो सबसे पहला, आवाज में भारीपन। लड़कियों में बताए थे आवाज में मधुरता, यानी कि लड़कियों का आवाज मीठा हो जाता है, लेकिन जो पुरुषों का आवाज होता है वह धीरे-धीरे भारी हो जाता है। उसके बाद कंधा का चौड़ा हो जाना। लड़कियों में क्या था? कमर का चौड़ा हो जाना, लेकिन पुरुषों में होता है कंधा का चौड़ा हो जाना। तीसरा होता है शरीर सुडौल एवं ताकतवर हो जाना, यानी कि जब पुरुष युवा अवस्था में प्रवेश होते हैं, यानी कि पुरुष यौवना आरंभ शुरू होता है तो शरीर सुडौल हो जाता है और थोड़ा ताकतवर हो जाता है। उसके बाद दाढ़ी मोछ आना शुरू हो जाता है, आप लोग इस बात को जानते होंगे। उसके बाद जनन अंग पर बाल आना शुरू हो जाता है, जिसको हम लोग कच्छे बाल बोलते हैं। तो कुल मिलाकर के आप लोग स्त्री यौवना आरंभ और पुरुष यौवना आरंभ के बारे में अच्छे तरीके से समझ गए होंगे, किसी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं होगा। यदि दिक्कत है तो आप हमसे कमेंट में पूछ सकते हैं। अब चलिए अगला प्रश्न हम आपको बताते हैं कि उत्तक संवर्धन से आप क्या समझते हैं। ध्यान रखिएगा, उत्तक संवर्धन से आप क्या समझते हैं। तो चलिए हम आपको उत्तक संवर्धन कहने का मतलब बताते हैं। कह रहा है कि यह एक प्रकार का पेड़ पौधों में संपन्न होने वाला अलैंगिक प्रजनन होता है, जिसमें पौधा के शीर्ष भाग को कृत्रिम या वैज्ञानिक तरीके से पोषक तत्व युक्त बर्तन में रखा जाता है। यानी कि कृत्रिम तरीके से, यानी कि मानवों के द्वारा, वैज्ञानिकों के द्वारा क्या होता है कि पौधों के शीर्ष भाग पर, यानी कि जो सबसे ऊपर का भाग होता है, वहां पर पोषक तत्व युक्त बर्तन को रखा जाता है। और बर्तन रखने से क्या होता है पोषक तत्व वाला, कि जिसके फलस्वरूप असंख्य कोशिकाओं के समूह का निर्माण होता है। ध्यान रखिएगा, असंख्य कोशिकाओं के समूह का निर्माण होता है, जिसे हम लोग कैलस बोलते हैं। ध्यान रखिएगा, जो असंख्य कोशिकाओं के समूह का निर्माण होता है इसे हम लोग कैलस बोलते हैं और इसी कैलस के माध्यम से जड़, तना, पत्ती का निर्माण होता है। इसके बाद इसे एक स्थान से हटा करके दूसरे स्थान पर प्रत्यारोपित कर दिया जाता है, यानी कि दूसरे स्थान पर लगा दिया जाता है, जिससे एक नए पौधे का निर्माण हो जाता है, जिसे हम लोग ऊतक संवर्धन कहते हैं। यानी कि अगर सीधे सीधे हम लोग समझे तो वैज्ञानिक तरीके से या फिर कृत्रिम तरीके से एक नए पौधे का निर्माण करना ही क्या कहलाता है, ऊतक संवर्धन कहलाता है। जिसमें क्या होता है कि पौधे के शीर्ष भाग में यानी कि सबसे ऊपर में पोषक तत्व वाला एक बर्तन वहां पर रख दिया जाता है और जिससे क्या होता है कि कोशिकाओं के समूह का निर्माण होता है, यानी कि बहुत सारे कोशिकाओं का निर्माण होता है। इसे हम लोग कैलस बोलते हैं और इसी कैलस के माध्यम से जड़, तना, पत्ती का निर्माण होता है। इसके बाद इसे एक स्थान से हटा करके दूसरे स्थान पर प्रत्यारोपित कर दिया जाता है, जिससे एक नए पौधे का निर्माण होता है, उसे हम लोग ऊतक संवर्धन कहते हैं। तो यह प्रश्न भी आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण था, आप लोग ध्यान रखिएगा। तो अगला प्रश्न अब हम लोग देखेंगे कि मादा जनन तंत्र का सचित्र वर्णन करें, यानी कि जो मादा जनन तंत्र होता है उसका वर्णन करना है, वो भी चित्र के साथ, यानी कि चित्र के माध्यम से समझा करके आपको बताना है। तो यह वाला जो प्रश्न है यह बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपके परीक्षा में पूछा जाता है और दीर्घ उत्तरीय में पूछा जाता है, इसलिए यह वाला प्रश्न बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो इसलिए इस प्रश्न को अगले वीडियो में बताएंगे ताकि आप लोग माइंड फ्रेश होकर के आएँ और इस चीज़ को समझें और अपने परीक्षा में दीर्घ उत्तरीय प्रश्न को तो बिल्कुल न छोड़ें। तो चलिए यहाँ के बाद से जितने सारे भी प्रश्न शेष बच गए हैं इसे हम लोग अगले वीडियो में कंप्लीट करेंगे। तो फिलहाल आज का यह जो वीडियो है हम इसे यहीं पे समाप्त करते हैं। तो आज के वीडियो में हम आपको जो कुछ भी बताए, आज के इस क्लास में जितना भी क्वेश्चन हम आपको बताए, एक एक क्वेश्चन का आंसर आपको समझ में आया कि नहीं आया आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। और यदि आपको एक एक बात अच्छे तरीके से समझ में आ गया हो तो आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के बीच शेयर भी करिएगा और जो भी स्टूडेंट इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आगे के भी हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले क्लास में, और अगले क्लास में जो भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन होगा उसको हम लोग बताएंगे। तो चलिए तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।